नमस्कार, Today Himachal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना रनौट और चलिए देखते हैं शाम की बड़ी खबरों को फटाफट। himachal pradesh के मुख्यमंत्री ने एफसीए मामलों में तेजी लाने के लिए तंत्र विकसित करने पर दिया जोर। वन संरक्षण अधिनियम के तहत वन मंजूरी में देरी पर चिंता व्यक्त करते हुए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शनिवार को वन मंजूरी मामलों में तेजी लाने के लिए एक तंत्र विकसित करने पर जोर दिया है। अधिनियम राज्य में विकासात्मक परियोजनाओं पर काम जल्द शुरू किया जा सके और निर्धारित समय अवधि के भीतर पूरा किया जा सके। मुख्यमंत्री शुक्रवार की शाम यहां वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। रिपोर्ट में दावा, शिमला में पर्यटकों के ठहरने का औसत घटा, अब पर्यटन उद्योग तैयार करेगा रोड मैप। शिमला में पर्यटकों का आकर रुकना कम हो गया है, ऐसा कहना है tourism industry stake holders association की एक रिपोर्ट का। इस रिपोर्ट के अनुसार शिमला में पर्यटकों का औसत ठहराव 1970 के दशक में चार पांच दिनों से घटकर वर्तमान में एक ही दिन रह गया है। इसका मतलब ये है कि 1970 के दशक में पर्यटक चार से पांच दिनों तक शिमला में रुकते थे, लेकिन आज के मौजूदा समय में घटकर एक दिन रह गया है। बुखार के रोजाना 35 से अधिक मरीज हो रहे दाखिल, बीमार होने वालों में बच्चों की संख्या अधिक। सर्दी बढ़ने के साथ लोग बुखार की जकड़ में आने लगे हैं। बुखार के रोजाना 35 से अधिक मरीज मेडिकल कॉलेज चंबा में दाखिल हो रहे हैं। इनमें सबसे ज्यादा बच्चे इसकी चपेट में आ रहे हैं। हालत ये है कि यहाँ पर बिस्तर भी कम पड़ने लगे हैं। एक बिस्तर पर दो मरीजों का इलाज करना पड़ रहा है। लोगों को सर्दी, खांसी व बुखार की अधिक शिकायत हो रही है। चंबा के अधिकतर लोग मौसम में आए बदलाव से बुखार की चपेट में आ रहे हैं। चंबा शहर के अलावा भरमौर, होली, सलूणी, तीसा, पुखरी आदि क्षेत्रों के लोग बुखार से ग्रसित हैं। यही कारण है कि जिला के पहाड़ी क्षेत्रों की डिस्पेंसरी व पीएचसी में प्रतिदिन बुखार से पीड़ित लोग उपचार के लिए पहुंच रहे हैं। बर्फ देखने के जोश को यातायात जाम कर रहा ठंडा, बढ़ी पर्यटकों की परेशानी। बर्फ देखने को उमड़ी पर्यटकों की भीड़ के आगे मनाली की व्यवस्था शून्य हो गई है। अटल टनल बनने के बाद मनाली में पर्यटकों की आमद अब साल भर रहने लगी है। बर्फ देखने के लिए हर रोज अन्य राज्यों से हजारों पर्यटक मनाली पहुंच रहे हैं, लेकिन यातायात जाम बर्फ देखने के जोश को ठंडा कर रहा है। सोलंग नाला जा रहे पर्यटक यातायात जाम में फंस रहे हैं। हर रोज चार से पांच किलोमीटर लंबा यातायात जाम लग रहा है। जुड़वा बहनें निभाया रिश्ता, बहन को दी किडनी। कहते हैं बहनें किसी भी हाल में हो एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ती। बात जिंदगी और मौत की भी हो तो एक दूसरे की ढाल बन सकती है। सरकाघाट के मसियान की रहने वाली चंपा ने अपनी जुड़वा बहन मीना को किडनी देकर ये बात सार्थक की है। इक्यावन वर्ष की आयु में चंपा अपनी बड़ी बहन मीना को मौत के मुंह से वापस ले आई। दोनों अभी चंडीगढ़ पीजीआई में उपचाराधीन हैं।
हिमाचल डे बोर्डिंग स्कूल बनाने को नामी वास्तुकारों से ड्राइंग तैयार करवाएगी हिमाचल सरकार। himachal pradesh के हर विधानसभा क्षेत्र में बनाए जाने वाले Rajiv Gandhi model day boarding स्कूलों के निर्माण के लिए सरकार नामी वास्तुकारों से डिजाइन तैयार करवाएगी। आधुनिक सुविधाओं वाले मॉडल स्कूल बनाने की कवायद शुरू हो गई है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने प्रदेश की भौगोलिक स्थिति अनुसार 10 फरवरी तक वास्तुकारों से डिजाइन आमंत्रित किए हैं। बीते तीन वर्षों के दौरान एक प्रोजेक्ट पर 20 करोड़ से कम का निवेश करने वाले वास्तुकार इसमें शामिल नहीं हो सकेंगे। प्रदेश में 1500 से 2000 विद्यार्थियों की संख्या के हिसाब से डे बोर्डिंग स्कूल बनाए जाने हैं। एचपीयू में 17 मिनट तक चली बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री, पुलिस के रोकने पर की धक्का मुक्की और नारेबाजी। himachal pradesh विश्वविद्यालय यानी कि एचपीयू में शनिवार शाम एसएफआई छात्र संगठन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गुजरात दंगों पर बनी बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री दिखाई। शिमला पुलिस के समझाने के बावजूद एसएफआई कार्यकर्ता डॉक्यूमेंट्री दिखाने पर अड़े रहे। इसी बीच शाम छह बजे भाषणबाजी के बाद पुस्तकालय के बाहर खुले में डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग शुरू हुई। करीब सत्रह मिनट तक डॉक्यूमेंट्री दिखाए जाने के बाद पुलिस हरकत में आई। मौके से प्रोजेक्टर के लिए लगाई गई स्क्रीन को वहां से हटा दिया गया। इस दौरान एसएफआई कार्यकर्ताओं और पुलिस के जवानों के बीच धक्का मुक्की भी हुई। धर्मशाला में इतने रुपए का होगा सबसे सस्ता टिकट, 25 फरवरी को पहुंचेंगे खिलाड़ी। himachal pradesh क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में 1 से 5 मार्च तक प्रस्तावित भारत ऑस्ट्रेलिया टेस्ट मैच के लिए सस्ते टिकट 250 से 300 रुपए से शुरू हो गए हैं। दोनों टीमों के खिलाड़ी 25 फरवरी को धर्मशाला पहुंचेंगे। himachal pradesh क्रिकेट एसोसिएशन यानी कि एचपीसीए ने टीमों के ठहरने का प्रबंध कंडी स्थित होटल रेडिसन ब्लू में किया है। यहां पहुंचकर पहले दिन टीमें आराम करेंगी। 26 फरवरी से दोनों टीमें स्टेडियम में अभ्यास शुरू करेंगे। मैच के सफल आयोजन के लिए एचपीसीए की ओर से गठित मुख्य और सब तेरह कमेटियों की बैठक शनिवार को एचपीसीए सचिव अवनीश परमार की अध्यक्षता में हुई। दो सौ रुपए का नकली नोट भी घर में छापने की कोशिश में था आरोपी। जाली करेंसी मामले में पकड़े गए आरोपी शाहीन अंसारी ने घर में पचास और सौ रुपए के अलावा दो सौ रुपए के नोट छापने की भी कोशिश की थी, लेकिन उसे ये नोट हूबहू तैयार करने में सफलता नहीं मिली। छपाई सही न होने के कारण आरोपी ये नोट बाजार में नहीं चला पाए। मामले की तफ्तीश के दौरान पुलिस को आरोपी के घर से लैपटॉप, कागज और प्रिंटर के साथ खराब छपाई के दो सौ रुपए के कुछ नोट भी बरामद हुए हैं। आरोपी चार दिन के पुलिस रिमांड पर था। शनिवार को रिमांड की अवधि समाप्त होने के बाद उसे दोबारा न्यायालय में पेश किया गया। यहां से उसे इकतीस जनवरी तक रिमांड पर भेजा गया है।
ओडिशा के व्यक्ति ने पालमपुर में लगाया फंदा, दो महीने से था लापता। पालमपुर में एक प्रवासी व्यक्ति ने कथित रूप से फंदा लगाकर जान दे दी। पालमपुर के बंदला कंडी सड़क पर सौरभ वन विहार के समीप प्रवासी का शव एक पेड़ से फंदे पर लटकता हुआ बरामद हुआ। घटनास्थल से कुछ दूरी पर एक बैग भी बरामद हुआ, जिसमें जैकेट के अतिरिक्त एक रस्सी बरामद हुई है। उक्त व्यक्ति मूलतः उड़ीसा के भवनपुर का रहने वाला है तथा लगभग दो महीने से अपने मूल स्थान से लापता था। इस संबंध में परिजनों द्वारा उड़ीसा पुलिस के पास गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई गई थी।